Hello, I am Sakshi Tiwari. आज मैं यहाँ को प्रैक्टिस क्वेश्चन लेके आई हूँ। <coughs> ये जो सेट है वो Simplification, अप्रोक्सीमेशन और नंबर सीरीज का सेट है। बहुत ही छोटा सा वीडियो है, बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है। मैं इसमें कुछ आपको टाइप ऑफ क्वेश्चन कराने वाली हूँ। एक दो अप्रोक्सीमेशन के क्वेश्चन होंगे, एक दो Simplification के होंगे और तीन चार जो होंगे वो हमारे नंबर सीरीज के क्वेश्चन होंगे। अब क्या है, एस RBI Assistant का जो पेपर है वो बहुत ही पास में आ गया है, तो उसके प्री के लिए स्पेशली ये इस टाइप के क्वेश्चन हमारे लिए बहुत रिक्वायर होते हैं और इनकी प्रैक्टिस चाहिए होती है। और साथ में ही मैं आपको बेसिक टॉपिक कवर करा रही हूँ क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के, जिसमें मैं सारे टॉपिक्स के बेसिक पढ़ा रही हूँ, तो आप उनको भी मेरे प्रीवियस वीडियोस में जाके देख सकते हैं। ओके, तो फर्स्ट मैं स्टार्ट करती हूँ। जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, दिस इज अप्रोक्सीमेशन क्वेश्चन है ये, और इसमें क्या दिया हुआ है, six five seven five upon seventy four plus six twenty nine into fourteen point eight दिया गया है। फर्स्ट हम क्या करने वाले हैं, सिक्स फाइव सेवन फाइव अपॉन जो सेवेंटी फोर लिखा हुआ है इसको सेवेंटी फाइव बना सकते हैं। इन सेम वे सिक्स ट्वेंटी नाइन को हम सिक्स ट्वेंटी फाइव लिख सकते हैं और फोर्टीन पॉइंट एट को हम फिफ्टीन लिखेंगे। तो ये जो सिक्स ट्वेंटी फाइव है, this is square root of twenty five and fifteen. अब इसको हमें मल्टीप्लाई करने नहीं बैठना है कि ट्वेंटी फाइव इंटू फिफ्टीन। हमको क्या पता है कि ट्वेंटी फाइव टेन जा टू फिफ्टी होता है और ट्वेंटी फाइव फाइव जा वन ट्वेंटी फाइव होता है। इन दोनों को ऐड कर दो, ये हमारा क्या आ जाएगा थ्री सेवेंटी फाइव। इसको भी हम फाइव से कैंसिल कर सकते हैं, सॉरी दिस इज फिफ्टीन, <coughs> one three one five upon fifteen. अब ये अप्रोक्सीमेशन का क्वेश्चन है तो हमको इसको लेना पड़ेगा ऐसे, मतलब फिफ्टीन एट जहाँ हमारा वन ट्वेंटी होता है और जो हमारे पास क्या है, जब वन ट्वेंटी चला जाएगा तो इलेवन बचेगा और फिफ्टीन सेवन जा वन जीरो फाइव होता है, फिर हमारे पास टेन बचेगा। सो उसके बाद ये पॉइंट हम ले लेंगे एटी सेवन और फिफ्टीन सिक्स जा नाइनटी होता है। ओके, अगेन टेन लेफ्ट। सो हमारा जो आएगा eighty seven point six, we can round of this eighty eight. So our answer will be three seventy five plus eighty eight, four sixty three is the right answer. अब क्या है, ये हमको यहाँ इतना लंबा कैलकुलेशन नहीं करना है, मैं सिर्फ करके बता रही हूँ। जितना फास्ट कैलकुलेशन मैंने इन दो स्टेप में किया है ना, उतना ही फास्ट आपको कैलकुलेशन करना है। हम सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। तो ये है हमारा five sixty upon thirty two into seven twenty upon forty eight.
नंबर्स देख के क्या कुछ समझ में आ रहा है? जो 32 है हमारा और जो 56 है, ये दोनों टर्म्स हमारी 8 से कैंसिल हो रही हैं, 17 4 एंड सेम वे ये जो टर्म है ये हमारी 12 से कैंसिल हो रही है। ओके, ये 15, ये हमारा आ जाता है 70 into fifteen upon four. Okay, again हमको पता है कि 15 सत्ते जो होता है वो 105 होता है, इसको हम 4 से डिवाइड करेंगे। सो 4 टू जा 8, अगेन लेफ्ट विथ 2, 4 सिक्स जा 24, अगेन लेफ्ट विथ 1, 4 टू जा 8, 5, 262.5 हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे कैलकुलेट करेंगे तो हमको ये देखना है जब भी अप्रोक्सीमेशन होगा कि ये किसके पास के नंबर है, या simplification में भी देखना है कि नंबर कहाँ आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। 456 upon 24 into 38 minus 958 plus 364। As we know कि बोडमास रूल <coughs> जो हमारा होता है हम वो भी लगा सकते हैं। सबसे पहले ही हमारा 4 से कैंसिल करते हैं। 4 6 जा 4 1 1 4 4, try to cancel this with 6। Okay, 19। अब हमारे पास क्या आ गया, 38 इंटू 19। तो ये वैल्यू हमको पता होनी चाहिए कि कैसे कर सकते हैं। तो या तो हम इसको ऐसे लिख लें जो हमारा मल्टीप्लिकेशन का रूल होता है 20 माइनस 1, या फिर यदि आपको डायरेक्ट 19 का टेबल, टेबल यदि आता है तो आप वो भी कर सकते हैं, क्योंकि MATHS में भाई कैलकुलेशन तो बहुत इजी जल्दी जल्दी चाहिए आपको। तो जैसे मुझे तो 19 का टेबल आता है तो मैं डायरेक्ट कर दूंगी। तो ये जो हमारा आंसर आ जाएगा 722 आ जाएगा। इन सेम वे अब ये 958 है और ये 364 है, डेफिनेटली जो हमारी वैल्यू है वो माइनस में आने वाली है। 364 हम माइनस कर देंगे। अब ये आ गया 594, 594 हमारा इधर भी माइनस होएगा। 128 is the right answer. Question next question हमारा है five eight into fifteen minus twenty. अब हमको ये पता है कि पंद्रह अट्ठे हमारा जो होता है 120 होता है, उसमें से 20 को माइनस करना है, मीन्स we left with 100। यहाँ हमारा 100 आ गया। अब हम ऐसे ही चलते हैं, 3.2 9.4, ये एग्जैक्टली क्या आ गया हमारा 12.6 माइनस 7.6 <coughs> इसमें से जब जाएगा तो we left with 5, 100 divide by 5 means 20। बहुत फास्ट कैलकुलेशन करनी है, इसीलिए मैं प्रैक्टिस सेशन आपके पास डेली लेके आने वाली हूँ कि आपका जो कैलकुलेशन है ना वो बहुत फास्ट हो जाए। अब यहाँ पर क्या दिया है, 24 into 16 minus 736 upon 23। अभी मैं सबको अलग-अलग कर रही हूँ। अब एक चीज देखो कि जो 23 है, 23 का यदि हम 2 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा क्या आएगा, 6 4 0, मतलब 20 को या 23 को 23 इफ मल्टीप्लाई बाय 20 तो हमको ये मिलने वाला है। Okay, when we will try to multiply with 23 with 30 तब हमको क्या मिलेगा, दैट मीन्स अब क्या होगा, जब हम 3 का मल्टीप्लाई करते हैं, जब हम 3 का मल्टीप्लाई करते हैं, 3 में क्या मल्टीप्लाई करते हैं कि तो 6 आता है, 2 मल्टीप्लाई करते हैं तो ये तो पता है कि जो हमको जो वैल्यू आने वाली है वो मोर देन हमारी 30 आने वाली है। तो इसके बाद क्या है, 670 से हम बहुत अप्रोक्स पहुँच गए हैं और इन दोनों के बीच का जो डिफरेंस है 736 का और जो 690 का जो डिफरेंस है वो हमारा 46 होता है। 46 is double of 23, that means 736 23 से हमारा 32 टाइम्स कैंसिल होगा। फर्स्ट टर्म हमारी सॉल्व हो गई ब्रैकेट से, ये हमारा 32 हो गया। नेक्स्ट हमको क्या करना है, सॉरी ये हमारी सेकेंड टर्म है जो सॉल्व हुई है। अभी हमको 24 मल्टीप्लाई 16 भी करना है। <coughs> एक चीज याद रखो, 24 10 जा क्या होता है हमारा 240 होगा और 24 6 जा हमारा जो होता है ना वो 144 होता है। इन दोनों को ऐड कर दो, 380 हो गया। Means first term is 380 minus 32, इसको ऐड करो 348 हमको मिल गया। अब 348 डिवाइड बाय हमको कुछ कुछ लेके आना है, तो यहाँ क्या दिया है 42 into 17 upon 102। एटलीस्ट 25 तक की तो टेबल याद करनी पड़ेगी आपको, बिना उसके काम नहीं चलेगा। 17 6 जो हमारा होता है 102, बिकॉज 17 7 जो हमारा होता है 119 और 6 7 ये हमारा 7 होता है। तो एट द एंड जो हमको बचने वाला है वो क्या बचने वाला है, 7 बचने वाला है ना। ओके, अब इस सेवन थ्री फोर्टी एट को हमको डिवाइड करना है सेवन से, तो हमारा जो आंसर है वो क्या आएगा? सात चौको अट्ठाईस होता है हमारा। Again we left with six, सात नाम हमारा तिरसठ होता है। ओके, यहाँ पर हमारा फाइव बचेगा। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन, वन सेवन वन जा सेवन, अगेन ये आएगा। दैट मीन्स जो हमारा क्वेश्चन आंसर होगा वो होगा approximately fifty is the answer. Done. ये हमारे पांच अप्रोक्सीमेशन और simplification के क्वेश्चन थे, जिसमें शायद मैंने फोर अप्रोक्सीमेशन लिया है और वन simplification लिया है। नेक्स्ट हम बढ़ रहे हैं हमारे किसकी तरफ, सीरीज की तरफ। अब सीरीज हमारा दिया हुआ है five four ten twenty seven dash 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 dash. एक चीज समझ में आई इससे, या तो देखो माइनस वन हो रहा है, प्लस सिक्स हो रहा है, प्लस सेवनटीन हो रहा है, <coughs> बट यहाँ पे जब हम नंबर देखेंगे तो हमारा नंबर बहुत ज्यादा बढ़ गया है, और जब नंबर बहुत ज्यादा ऐसे बढ़ जाए ना अचानक से, डेफिनेटली मल्टीप्लीकेशन हो रहा है। अब फाइव में हम क्या मल्टीप्लीकेशन करें कि हमारा फोर आ जाए? एक तो हम फाइव में मल्टीप्लाई कर सकते हैं जीरो पॉइंट एट का, ओके, या फिर हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं वन माइनस वन, ये हो सकता है। जीरो पॉइंट एट का यदि हमने मल्टीप्लाई किया तो हमको फोर तो मिल जाएगा, लेकिन फोर में फिर क्या हम मल्टीप्लाई करें कि हमको टेन मिल जाए, तो ऐसा कुछ नहीं बन रहा है। तो हम इस वाले से लेके चलते हैं कि that five into one minus one is four, in same way four into two plus two is ten, ten into three minus three is equal to twenty seven. ऐसे ही हम क्या करेंगे, ट्वेंटी सेवन इंटू फोर करेंगे। हम क्या करेंगे, twenty seven into four plus four करेंगे, twenty seven into four plus four, तो हमारा ये क्या हो जाएगा, वन वन टू हो जाएगा। अब नेक्स्ट सीरीज हमारी टर्म क्या बननी चाहिए, one one two into five minus five ये बननी चाहिए। तो उसके बाद हमको आना चाहिए one one two into five minus five, तो ये हमारा आ जाता है वन वन टू इंटू फाइव क्या होता है, फाइव सिक्सटी होता है, माइनस फाइव जब हम कर देंगे तो ये हमारा ट्रिपल फाइव आ जाएगा। ये लॉजिक एग्जाम में कई बार पूछा गया है, तो इसको बहुत ध्यान से पढ़ना, और क्वेश्चन के जो लॉजिक होते हैं ना, specially of number series, repeat होते हैं। <coughs> ऐसा सोच के नहीं चलना है कि क्वेश्चन के लॉजिक रिपीट नहीं होते।
हेलो हेलो, यहाँ पर जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है three two twelve two zero one double four. अब इसमें हमको कहीं भी कोई लॉजिक समझ में नहीं आ रहा। एक तो एक लॉजिक ये समझ में आ रहा है, इन दोनों के बीच में वन का डिफरेंस है, इन दोनों के बीच में टेन का डिफरेंस है। यदि हम ये लॉजिक लगाते three into one minus one, एक लॉजिक ये लगा सकते हैं तो टू तो आ जाएगा, लेकिन टू के बाद क्या लगाएंगे, because टू सिक्स जा ट्वेल्व होता है तो टू फाइव जा प्लस टू करना पड़ेगा, तो ये लॉजिक नहीं लग रहा है। यहाँ पर हम लॉजिक एक जो लगाएंगे वो है थ्री इंटू वन का क्यूब माइनस वन का square the two, and same way two into two का क्यूब माइनस टू का स्क्वायर, तो हमारा ट्वेल्व आ रहा है। देखो जैसे हमें पता है टू का क्यूब क्या होता है एट, अब एट इंटू टू कितना होता है हमारा सिक्सटीन, सिक्सटीन माइनस फोर हमारा कितना हो जाएगा ट्वेल्व, ये ऐसे आ गया। अब ऐसे ही हम क्या करेंगे, ट्वेल्व इंटू थ्री का क्यूब, अब थ्री का क्यूब क्या होता है माइनस थ्री का स्क्वायर, तो थ्री का क्यूब जो हमारा होता है वो होता है twenty seven into twelve, carry eight minus nine, इसमें से हम माइनस नाइन भी करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा तीन सौ पंद्रह। ऐसे ही थ्री वन फाइव इंटू हमारा क्या होगा फोर का क्यूब माइनस फोर स्क्वायर, तो जो हमारी टर्म मिलेगी हमको वो मिलेगी two double two zero one double four, ये हमको मिलेगा। तो ये समझ में आया इसमें लॉजिक क्या लगा हुआ है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा five eight twenty forty seven ninety five question mark. अब फाइव से एट कैसे आया हमारा, प्लस थ्री, सबसे पहले तो डिफरेंस ही चेक करना है, plus twelve plus twenty seven plus forty eight, कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। तो इसमें जो लॉजिक लगा है वो है फाइव प्लस थ्री इंटू वन का स्क्वायर, तो हमारा कितना आ गया eight. In same way eight plus three into two का square we will get twenty, because four three जा twelve plus eight, in same way twenty plus three into three का स्क्वायर, ये हमारा क्या हो जाएगा फोर्टी सेवन। मतलब थ्री एक कांस्टेंट नंबर है और मल्टीप्लिकेशन हो रहा है इंक्रीजिंग ऑर्डर में।
So 47 plus 3 into 4 का square, we will get 95. In same way 95 plus 3 into 5 का स्क्वायर, 5 का square is 25, 25 into 3 is 75, 75 plus 95 हमारा हो जाएगा 170। तो जो हमारी नेक्स्ट टर्म आएगी वो आएगी हमारी 170। ऐसे लॉजिक हमको एग्जाम में बहुत मिलते हैं कि कांस्टेंट नंबर है उसका मल्टीप्लाई हो रहा है और स्क्वायर बढ़ते जा रहा है। ये क्वेश्चन जो है ना, इस टाइप का जो पैटर्न है मैंने खुद ने एग्जाम में कई बार देखा है और एक बार आपको क्लिक कर गया ना, मतलब प्रैक्टिस बहुत चाहिए आपको, इसीलिए मैं ये प्रैक्टिस सेशन लेके आई हूँ। जो हमारा क्वेश्चन है 5 12 24 36 52 68 दिस। अब इसमें आपको कुछ समझ में आ रहा है, जैसे हम डिफरेंस चेक करते हैं तो क्या है 7, इन दोनों का डिफरेंस कितना है 12, इन दोनों का डिफरेंस क्या है अगेन 12, इन दोनों का डिफरेंस 16, 16, लेकिन कोई भी लॉजिक नहीं मिल रहा। अब हम क्या करते हैं, पर्टिकुलर नंबर को देखते हैं कि ये क्या है, 2 का स्क्वायर प्लस 1, 3 का स्क्वायर, 3 का स्क्वायर प्लस 3, 4 का स्क्वायर प्लस 8, 5 का स्क्वायर, ये तो खुद ही 6 का स्क्वायर है, तो ऐसा कोई भी लॉजिक नहीं मिल रहा। लेकिन हम इंडिविजुअली नंबर को देखेंगे तो 5 is 2 plus 3, both are prime number. In same way 12 is 7 and 5, means first two prime number, after that 5 and 7. 24 is 11 plus 13, 36 is 17 plus 19. In same way 68, 68 is 31 plus 37, क्योंकि यही हमारा प्राइम नंबर है, ये 68 हो गया। उसके पहले sorry I skipped 52, 52 is prime number 23 plus 29। तो अब इसके बाद हमारा कौन सा प्राइम नंबर आता है, 37 के बाद कौन सा प्राइम नंबर आता है, 41 एंड 43 कॉन्सेक्यूटिव प्राइम नंबर है दोनों, तो उससे क्या आ जाएगा हमारा 84। मतलब इसमें जो लॉजिक लगा है sum of two consecutive prime number, prime number started from 2 plus 3 that is 5, 12 equal to 5 plus 7, 7, 5 plus 7, 24, 11 plus 13, ऐसे हमारा लॉजिक लगा है। थैंक यू, आपको ये समझ में आया होगा जो मैंने आज क्वेश्चन डिस्कस करे।
ऐसे ही मैं आगे बहुत सारी सीरीज लेके आऊंगी आपके RBI assistant exam के लिए एंड एसबीआई क्लरिकल के लिए। Thank you.